जिला कांगडा के उपमंडर पालंपूर और बैजनात में करोना वाइरिस के तीन नए मामले सामने आये हैं एक पुलिस करमचारी वी संक्रमित हुआ है पंचरुखी पुलिस टेशन का करमचारी संक्रमित पाये जाने के बाद प्रशाशन हरकत में आ गया है पुलिस टेशन को अस्थाई तोर पर बंद कर दिया गया है टांडा अस्पिताल में तीनों सेंपल पॉजटीव पाये गये हैं एक पंचरुखी क्षेत्र से कोरोना पॉजटीव आये हैं जो शाहिद हमारे यहां पुलिस में ही कारे करते हैं और फिफ्टी एर इनकी एज है अब ट्रेवल इस्ट्री तो इनकी नहीं है ऐसा पता चला है तो अभी हम उस एरिये में ही जा रहे हैं तो वहां पे जाके जो इनकी पूरी इनपुट्स रहेंगे या क्या प्रोसीजर रहेगा कहां वह गए हैं तो इसके बारे में पूरी जानकारी लेके शाम तक ही शाहिद पूरी चरा से पिक्चर क्लेर हो पाएगी हां इतना जुरूर है कि पॉजटीव केसे जो आए है वो तीन आज आज आए हैं जिसमें एक पपरोला से है और मजहना से और एक पंचरुकी से और एक शायदवारतपुर के इनकी भी शायद रेवलि स्ट्रीए है क्योंकि इसके बारे में poparου ज्याओ नहींगे और आगेक में तो तो जैसे भी अधिकारिक तार पे जो कोई कीड़्य जाएगे भूह तरह से पता चलपाएगा फिलहाल अपने वहां पे जो भी प्रिकॉशन लेने थे वो ले लिए गए हैं और अभी उस तरफ ही मूव कर रहे हैं कंटेनमेंट जोन का रहता है जोन करना पड़ता है तो वह रहे गार जोबी आसोपी जोंगे फॉल्ट के फॉलो किये जाएंगे और शीगरी वहां पे कंटेनमेंट जोन गोशित किया जाएगा जैसे वीडी साम क्या देशों पर वाने डिविजिए ने दो पोस्टिव आगे अब क्या मैसेज आप पपली देने जाएंगे कि अब भी आगा हो जाएंगे मैं सभी लोगों से आग रह करता हूं कि जैसे कि मुझे यह लग रहा है अभी हलांकि यह कहना शायद थोड़ी सी अभी जल्द वाजी भी होगी पर अंतो मुझे यह मैसेज देने में कोई मैं द आगरह रहेगा कि बिना मतलब बाहर ना निखिए अगर आवश्यक ना हो तो बाहर ना आएं क्योंकि इस तरह से बाहर जब आएंगे तो लोग infection की चपेट में आ सकते हैं और infected हो सकते हैं और उनके द्वारा और लोगों को भी संक्रमित होने का खत्रा रहेगा तो बार बार हमारा जो lockdown में लोगों से घर रहने का आगरह था वो इसलिए था कि लोग जरूरी नहीं है कि वो उनके travel history ही हो इसका मतलब वो किसी ऐसे विक्ति की नजदीक आये थे या उसके contact में आये थे जिसका ये travel history रही होगी बाहर से या कोई संक्रमित रहा होगा तो ये इस तरह लोगों को मुझे लग रहा है अपने आप से थोड़ा सा विचार करना चाहिए और मौके की गंभीरता देखते हुए खुद को अपने आपको जो जो भी नियम है उन नियमों को मानते हो लोगडाउं के न आप नितान ताव शेक ना हो तब तक बाहर नानी में देख्यों को